नमबर वन चानल के नमबर वन सो शाजिश में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ सपना शुक्ला आज बात सबसे पहले इसराइल की रिपोर्ट है कि इसराइल ने युद की कई बातों को चुपाया है दुनिया से दावा किया जा रहा है कि हमाज से लड़ते हुए इसराइल के इतने ज्यादा सैनिक मर गए है कि सही आंकडे तक नहीं जारी किये जा रहे है रिपोर्ट तो ऐसी भी है कि इसराइल ने जितने सैनिकों के मरने की बात मानी है उससे दस गुना ज़्यादा फौजीयों की मौत वहां पुई कर देज़ा है इसराइल को दुनिया का एक बहुत ताकतवर मुल्क माना जाता है इसराइल का एरो एर डिफेंस इतना ताकतवर है कि इसराइल दावा करता है कि अगर 2000 किलोमेटर दूर से भी कोई मिसाइल इसराइल की तरफ लाँच होती है तब तक इस्राइल के सैनिकों के मारे जाने की संख्या का अंकडा लगबग इस्तिर रहा लेकिन जैसे इस्राइल ने अपना ग्राउंड ओपरेशन शुरू किया इस्राइल के सैनिकों के मौतों की संख्या लगातार बढ़ती गई लेकिन अब जो समचार फिलिस्टीन के अख़ाप रहे हैं उससे ऐसा लग रहा है कि इस्रेयल की सेना और इस्रेयल की सेरकार इस्रेयल के सैनिकों की मौत के आंख़ों को छुपा रही है फिलिस्तीन क्रोनिकल नाम के एक अखबार ने इस्रेल के मिलिटरी सिमेट्री यानि इस्रेल के सैनिक अबरस्तान यानि वो जगह जहां पर इस्रेल के सैनिकों को दफन किया जाता है उस जगह के डिरेक्टर डेविड वार्नर बरूच का एक इंटरव्यू छपा है इस इंटरवियो में इस्रैल की retrouv सिमिटरी के डिरेक्टर डेवीड वोर्न ने कहा है कि इस्रैल के अंदर हर घंटे एक इस्रैली सेनिक का शब कबरिस्तान में दफं होने के लिए आ रहा है इस इंटर्वियो को फिलिस्तीन के अरब देशों के अकबारों ने हाथों हाथ लिया और ये दावा किया कि इस्रेल के सैनिकों की मौत का आखड़ा आधिकारिक आखड़े से कहीं ज्यादा है जेरुसलम के पश्चिमी इलाके में माउंट हरजल कब्रिस्तान है और यहाँ पर इस्रेल की सेना में काम करने वाले सैनिकों को दफनाया जाता है मिडल एस्ट मौनिटर नाम की एक और न्यूज वेबसाइट में इस कब्रस्तान के डिरेक्टर डेविट ओरेम का बयान छपा है पिछले 48 गंटे में 50 इस्रेली सैनिकों को दफनाया गया है लेबनम के बॉर्डर पर हेजबुला से लड़ते हुए मारे गये हैं और 300 से जादा सैनिक 7 अक्टूबर और उसके बाद एक हफ़ते तक इस्रेल के अंदर हमास के आतंकवादियों से सीधे लड़ते हुए मारे गये है लेकिन फिलिस्तीन के अकवारों का दावा है कि ग्राउंड ओपरेशन में इस्रेल के सैनिकों के मारे जाने की संध्या आधिकारिक आँखनों से कहीं ज़ादा है अगर इस्रेल के मिलिटरी सिमिट्री यानि सैन लेकरिकर डेविट वारेन के आँखनों को सही माने और इस हिसाब से अनुमान लगाएं कि हर घंटे में एक सैनिक की मौत हो रही है तो इस्रेयल के ग्राउंड ओपरिशन को लगभग 30 दिन हो चुके हैं एक दिन में 24 घंटे होते हैं यानि 30 दिन में 720 घंटे होते हैं अगर इस्रेयल के सैनिक अपरिस्तान के डिरेक्टर के मुताबिक हर घंटे में एक सैनिक की मौत हो रही है तो इसका मतलब ये है कि अब तक ग्राउंड ओपरिशन से 30 दिनों में 720 सैनिकों की मौत हो चुकी है ये सिर्फ एक अनुमान है इसकी पुष्टी नहीं की जा सकती है इतना ही नहीं हेजबुल्ला ये दावा करता है कि लेबनान के बॉर्डर पर जो जंग चल रही है उसमें हेजबुल्ला के 80 लड़ाके मारे गए है जबकि इस्रेयल के गरीब 10 सैनिक मारे गए है जबकि हेजबुल्ला को सपोर्ट करने वाले देश इरान के सरवुच नेता खामनेई भी ये बयान जारी कर चुके है इस्रेयल के ज्यादा सैनिक मारे गए है लेकिन इस्रेयल आंकोडों को छुपा रहा है अब ऐसे में सवाल ये उड़ता है कि क्या वाकई में इस्रेयल की सेना अपने मारे गए सैनिकों के आंकोडों को छुपा रही है इस्रेयल की सेना प्रोपेगंडा वार में हमेशा सबसे आगे रहती है और आज भी इस्रेयल और हमास के युद में अगर देखा जाये तो हमास के पक्ष में बात करने वाले गाजा पट्टी के फिलिस्तीनी पत्रकारों के हालत बहुत ज्यादा खराब है। इस्रेयल की सेना अपनी पकड को मजबूत कर रही है। और जहां तक इस्रेयल के सैनिकों के मारे जाने की संचा का सवाल है तो यहां एक और बात जाननी जरूरी है कि इस्रेयल के डिफेंस फोर्स खुद को एक सुपीरियर आर्मी यानि सरवश्रेश्ट सेना की दरब तस्तु करती है और ऐसे में वो कभी नहीं चाहेगी कि वो अपने सैनिकों की मौत के ऐसे आंकड़े पेश करे जो दुश्मनों के मुकाबले ज्यादा हों। लेकिन यहां पर नोट करने वाली बात ये भी है कि इस्रेयल की के सैने नीती है कि वो हमेशा दुश्मन के दस गुना आद यानि घाजा में एक बहुत बड़ा नरसंगार हो रहा है लेकिन उसके बाद भी अमेरिका के नैशनल सेक्योटी काउंसिल के प्रवक्ता जॉन किर्वी ने पत्रकारों के सामने एक प्रेंस कॉनफरेंस में ये कहा है कि घाजा पट्टी में कोई नरसंगार नहीं हो रहा है ये पूरा बयान आपको सुनाएंगे और इसके आगे आपको ये भी बताएंगे कि कैसे जॉर्डन भी घाजा पट्टी के जख्मों पर नमक छिड़क रहा है लेकिन सबसे पहले अमेरिका के उस पाखंड के बारे में बताना जरूरी है जो बिलकुल साफ नजर आ रहा है य योक्रेन और रूस के युद में जब पुतिन की मिसाइल योक्रेन पर कहर बनकर टूट रही थी और करीब एक हजार योक्रेनी बच्चे हताहत हुए थे कब अमेरिका ने ये कहना शुरू कर दिया था कि पुतिन नरसंगार कर रहे हैं लेकिन घाजा पट्टी के अंदर हज जारों मौथों के बाद भी अमेरिका इसे नरसंगार नहीं मान रहा है ये अमेरिका के दोहरे मापदंडों का बुक टेक्स्ट एक्जाम्पल है मलेशिया के प्रधान मंतरी अनवर इब्राहिम ने कहा है कि योकरेन की घटनाओं को नरसंगार मानना और घाजा पट्टी की मौतों को नजर अंदास करना वैश्विक पाखंड है दूसरी तरफ अगर देखा जाया तो अब तक घाजा पट्टी के अंदर 30,000 से ज़ादा लोग घाल है और घाजा पट्टी के अस्पतालों की हालत क्या है? ये पूरी दुनिया को नजर आ रही है जूर्डन ने घाजा पट्टी के गायल लोगों के लिए एजिप्ट के अंदर एक फील्ड हॉस्पिटल बनाया है किंग अबदुल्ला के बेटे खुद इस अस्पताल की निगरानी करने के लिए गए लेकिन आपको जान कर हरानी होगी कि इस फील्ड हॉस्पिटल में मात्र 40 बेड है जबकि घाजा के अंदर 30,000 से ज्यादा लोग गायल है और इन हालातों में एक फील्ड हॉस्पिटल में मात्र 40 बेड का इंतजाम लोगों के साथ एक प्रूर मजाक है अचे कि अपूर हम के अप्रए ब्हातों में को दने एक फॉस्पर एकि जल्ग है कू उढ झालाफ है को च ön लोगा इस्रेल अपनी टेक्निकल सुपेरियरिटी की वज़े से अजह है पिछले हफ़े इस्रेल ने हमास की ताकत को इस कदर निस्तो नाबूद किया था कि पिछले हफ़े 72 गंटे में इस्रेल की राजधानी तेल अवीब पर एक भी मिसाइल अटेक नहीं हुआ था और जब सोमवार को तेल अवीब पर एक मिसाइल अटेक हुआ तो जहां से मिसाइल अटेक हुआ उस रॉकेट लाँचर को भी गाज़ा के अंदर जाकर इस्रेल ने तबाह कर दिया ये इस्रेल की ताकत है हमास की प्रवक्ता अबू उबैदा की माने हमास के लड़ाकों ने इस्रेल के 350 से ज्यादा बक्तरबंद गाड़ियां और टेंक को उढ़ा दिया है हमास का दावा तो यह है कि इस्रैल के 150 मरकाबा टेंक उढ़ा दिये गए है हमास तस्वीरे भी जारी कर चुका है लेकिन फिर भी हमास की पकड़ घाजा से इसलिए धीली पड़ चुकी है क्योंकि हमास के बड़े-बड़े हेड़क्वाटर्स पर इसरेल ने टैंक चढ़ा दिये हैं इसरेल ही नहीं अल-शिफा अस्पताल में काम कर चुके डॉक्टर भी ये मानते हैं कि अल-शिफा में हमास का हेड़क्वाटर हो सकता है टाइमस अफ इसरेल अकबार ने ये दावा किया है कि फ्रांस 24 नाम के एक न्यूस चैनल पर एक ब्रिटन के डॉक्टर ने इंटर्व्यू दिया है इस डॉक्टर ने तीन साल तक अल-शिफा अस्पताल के अंदर काम किया था गाजा के अल-शिफा अस्पताल में काम करने वाले इस ब्रिटिश डॉक्टर का दावा है कि अल-शिफा अस्पताल में कई ऐसी जगहें थी जहां पर उसे जाने के लिए मना किया गया था ये कहा गया था अगर वो वहां प्रतिबंधित क्षित्र में जाएगा तो उसे गोली लग सकती है Times of Israel ने दावा किया है कि अलशिफा अस्पताल के अंदर हमास का हेटवाटर होने का दावा करने वाले विटिश डॉक्टर ने अपना नाम नहीं बताया है क्योंकि उसे डर है कि ऐसा करने पर गाजा के अंदर मौँचूद उसके सहयोगियों को हमास मार सकता है अलशिफा अस्पताल में काम करने वाले इस ब्रिटिश डॉक्टर ने आगे का कि सावधान किये जाने की वज़ा से मैं घाजा के अलशिफा अस्पताल के प्रतिबंधित शेत्रों से दूर रहा लेकिन मैंने कुछ संदिग से नजर आने वाले ऐसी लोगों को अस्पताल में हार समय अंदर और बाहर जाते देखा था जो चिकित्सा कर भी नहीं थे ये लोग अस्पताल के बेस्मेंट के अंदर जाते थे अरह भी लोगों के बाहर प्रतिफ नहीं थे खुछ से रहीं को अधर बनाते हुए एक पर फिर कहा है कि इस एंट्रव्यू से साबिक होता है कि अल्शिफा अस्पदाल का इस्तिमाल हमास के आतनक्वादियों के द्वारा हेड़ प्वार्टर की धर किया जा रहा था